हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। Sona ki Rasoi में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो हम लेके आ गए हैं आपके लिए बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल रेसिपी। ये सभी के घरों में बनती है, बट आज हम इसको बिल्कुल आपको नए तरीके से बनाना बताएंगे। तो फटाफट से वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने ले ली है हरी मटर। आधा केजी हमने हरी मटर ली है। इसे हमने अच्छे से छील के और हमने इसे धो लिया है। तो आप देख रहे होंगे ना कि हमने मटर दो जगह ली है। तो एक जो मटर हमने ली है उसमें से हमने थोड़ी सी कटोरी में अलग निकाल ली है, इसे हमें ऐसे ही रखना है। और ये देखिए, हमने मटर का ये दरदरा सा एक ये पेस्ट तैयार कर लिया है। बिल्कुल आपको एकदम इसे महीन एकदम नहीं पीसना है, आपको दरदरा सा ही रखना है। और अब हम उसे रख देंगे साइड। और ये हमने ली है तीन से चार हरी मिर्च, एक टुकड़ा अदरक और लहसुन हमें थोड़ा सा बाकी क्वांटिटी से ज़्यादा चाहिए, और हरी धनिया। इन सबको भी हम इसका अच्छा सा एक पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए, हमने इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लिया है और इसे भी हम साइड रख लेंगे। अब हम चढ़ाएंगे गैस पे कढ़ाई। और कढ़ाई हमने लोहे की ली है। इस लोहे की कढ़ाई लेने से आपको दो फायदे होते हैं। एक तो आपका खाना जो है वो बनाने में चिपकता नहीं है और प्लस हेल्थ वाइज भी बहुत अच्छा रहता है। तो अब इसी कढ़ाई में हम इसे गैस ऑन करके हम इसमें तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। आपको ध्यान रखना है कि आपको सरसों का तेल यूज करना है, इससे ही इसमें अच्छा फ्लेवर आएगा। तो बस तेल को हम थोड़ा सा साइड साइड पे ना ऐसे देखिए बिल्कुल ऐसे फैला देंगे। इससे क्या होता है कि अगर थोड़ा सा भी गुंजाइश हो जाए होती है चिपकने की तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और ये है हमारी घर की बनी हुई बड़ी। आप सभी के यहाँ ये घर में बनती होगी, चने दाल की, मूंग की, सीताफल की। तो आप जो भी बड़ी आपके घर में बनती हो वो आप ले लें, इससे इस, इसमें ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो पाँच से छः बड़ी हमने इसे ले ली और एक मिनट पे हम फटाफट से इसे फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल भी ज़्यादा ओवर नहीं हो, नहीं तो ये कड़वी लगेगी। और इसी तेल में ही हम दो आलू कटे हुए फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल हमें दो आलू चाहिए और छोटे-छोटे पीसेस में कटे हों, बिल्कुल बड़े नहीं हो। तो फटाफट से हम इसे जैसे लाइट ब्राउन होने तक ना इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आपको अंदाज़ा लगा होगा कि आज हम बना क्या रहे हैं। चलिए बनाते हैं फिर बताते हैं। तो बस ये हमारे आलू भी हो गए हैं फ्राई और इसे भी हम साइड में निकाल लेंगे। ये देखिए, इससे ना इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आलू भी हमको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं पड़ता है। और अब इसी तेल में हमने जो हमने मटर अपनी पीस के रखी थी ना वो हम ऐड कर देंगे। तो अब तो आपको ज़रूर पता चल गया होगा कि हम आज बना क्या रहे हैं। तो ये हमने देखिए मटर तो हमने जो पीसी थी, साथ ही साथ हम इसमें खड़ी मटर डालेंगे।
nimona जो बनता है ना, जनरली सब एकदम पीस के बनाते हैं, लेकिन आज हम बना रहे हैं तो इसमें थोड़ी सी खड़ी मटर भी ऐड करेंगे, जिससे इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। हम जब भी बनाते हैं तो इसमें हमेशा पीसी मटर के साथ खड़ी मटर भी ऐड करते हैं, जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा होता है। और इसको भूनने में जितना आप अच्छे से भूनेंगे, nimona आपका उतना ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगा। तो बस देखिए, हमें इसे लो फ्लेम रखते हुए फटाफट से इसे अच्छे से भून लेना है। अब भूनने की पहचान आप देख भी रहे होंगे एक तरीके से कि आप बिल्कुल भी कढ़ाई में चिपक नहीं रहा है, एकदम से लोहे की कढ़ाई में कभी बिल्कुल भी चिपकता नहीं। और ये देखिए एकदम से फ्री सा जब हो जाता है ना, मतलब कि आपका ये मटर अच्छी तरीके से ये भुन गई है। अब बस हमें इसे अलग नहीं निकालना है, हमें इसी में थोड़ा सा इसे साइड कर देना है। और जो हमने धनिया मिर्ची का पेस्ट बनाया था ना, बस वो हम इसमें ऐड कर देंगे इसी के साथ। तो आपको इस रेसिपी में एक प्लस पॉइंट ये भी है कि आपको बिल्कुल भी तेल एक्स्ट्रा नहीं जाएगा आपकी बॉडी में, और साथ ही साथ हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। तो ये देखिए, इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए इसके साथ अच्छे से भून लेंगे। लोहे की कढ़ाई में nimona बनाना बहुत ही अच्छा होता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है इस कढ़ाई में बनाने से। तो अब इसके बाद हम जब ये दो मिनट हम भून लेंगे तो इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, हल्दी, धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे जीरा। जीरा पाउडर हम इसमें ऐड कर देंगे। बस हमें और कोई गरम मसाला और किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें। तो है ना, ये बहुत ही हेल्दी और हेल्दी तरीके से बना भी है और स्वाद में भी ये बहुत ही लाजवाब होने वाला है। तो बस इन सबको भी हम अच्छे से भून लेंगे, जिससे मसाला बिल्कुल भी कच्चा ना रहे और अच्छे से हम इसे प्रॉपर भून लेंगे। तो ये देखिए हमारी मटर भून गई है जब, इसी में हम अपना जो हमने बड़ी और आलू फ्राई किए थे ना, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो साथ ही इन दोनों को भी हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसे साथ में मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। पानी आप ठंडा या गर्म दोनों किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं। तो अभी हमने इसमें दो कप पानी ऐड किया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस स्टेज पे हम गैस की फ्लेम हाई कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे, जिससे हमारा पूरा मिक्स अच्छे से मिल जाए। और हमें अभी लग रहा है कि अभी थोड़ा सा ये पकेगा तो और डार्क हो जाएगा, तो इसलिए हम एक कप पानी, तो टोटल हमने इसमें तीन कप पानी यूज किया है। तो ये देखिए, अब इसे हम हाई फ्लेम पे ही अच्छे से पकने देंगे। जब तक इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए ना, तब तक हम इसे पकने देंगे। तो ये हमारा बढ़िया से, ये देखिए अच्छे से उबाल आ गया है।
आप लोहे की कढ़ाई में बिल्कुल भी ये परेशानी हो कि इसका कलर कैसा दिख रहा है या ये ब्लैक हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं। बट इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, कलर पे बिल्कुल मत जाइएगा और हेल्थ के लिए तो बहुत ही अच्छा होता है। आप जनरली आपको लोहे की कढ़ाई में खाना बनाना चाहिए। नॉन स्टिक हमारी हेल्थ के लिए थोड़ा अच्छा नहीं होता है तो आप कोशिश करिए कि लोहे की कढ़ाई में आप बनाया करिए। तो बस हमारा देखिए पाँच से दस मिनट हम उसे तरह पका लेंगे इसे मीडियम से हाई फ्लेम पे और हम गैस को बंद कर देंगे। और ये देखिए हमारा nimona बन के तैयार। आप बस एक चीज का ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही खास टिप्स है कि जब भी, भी आप लोहे की कढ़ाई में कोई भी सब्जी या कुछ भी बनाते हैं तो उसे आप उसे के साथ छोड़े नहीं, आप तुरंत सब्जी बनाएं और उसे तुरंत दूसरे बर्तन में खाली कर दें, जिससे उसका ना एक जो टेस्ट होता है वो अगर आप ज़्यादा देर तक उसमें छोड़ देंगे तो अच्छा नहीं होगा। तो ये देखिए हमारा nimona बिल्कुल गरम गरम सा भाप निकल रही है, कितना टेस्टी बिल्कुल बन के तैयार है। तो आप इसे गर्मा गर्म चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ, जैसे भी आपको पसंद हो आप किसी भी तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। वैसे हमें तो nimona ज़्यादातर चावल के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और खड़ी मटर से ना इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। तो चलिए, आई होप आपको ये आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।